हुआ है, सोचे कि कुछ चीज़ों का जवाब अभी देना बाकी था। अभी भी मुझे पोक किया जा रहा है कम्युनिटी कम्युनिटी जिन्होंने बोला है ना कि कम्युनिटी कम्युनिटी खेल रहे हैं, मेरे नाम के पैसे कमा रहे हैं, उनकी लास्ट कम्युनिटी आप लोग भी देख सकते हैं। उन्होंने लास्ट टाइम भी मेरे पे खेल के ही वो औरत गई हुई है। तो आज टॉपिक पे बात करते हैं। सबसे पहले इनका ना कम्युनिटी पढ़ लेते हैं। इनको लगा कि मैं इनकी तरह डर के भाग गई हूँ इनकी कम्युनिटी लिखने से। अरे यार, ये पासवर्ड भी नहीं खुल रहा है। तो अभी बात करते हैं टॉपिक पे। और मेरा लाइव पता नहीं आप लोगों को दिख रहा है या नहीं, एक बार आप लोग प्लीज़ कमेंट कर दीजिए, क्योंकि हमारे दूसरे फ़ोन से हमारा लाइव नहीं दिख रहा है। हम्म। आप लोग एक बार प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। सचिन को भोपाल मत जाने देना भाई, बिल्कुल नहीं जाने देंगे, ऐसे तो नहीं जाने देंगे। तो आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट कर दो कि हमारी लाइव अभी आप लोगों को दिख रही है या नहीं। अभी जिन्होंने लास्ट टाइम हाथ जोड़ के बोला है और सबसे माफ़ी मांग रही हैं ये, पूरा गलत होने के बाद भी, तो सबसे पहले इनका कम्युनिटी पढ़ते हैं। ये देख सकते हैं, ये इनका कम्युनिटी है। अभी इनका कम्युनिटी पढ़ लेते हैं, यार कहाँ चला गया, जुड़ जाइए पहले आप लोग। अरे यार, इनका नाम भी मेरे को ना सर्च मारने में शर्म ही आ रहा है, क्या ही करें। सबसे पहले इन्होंने ना कम्युनिटी डाला है, मनीषा अपने पति से पूछ लो सारी बातें, अपने पति को क्यों नहीं बोल रही हो, उनको घसीटो ना। बताओ, ये औरत अभी भी चाहती है कि मैं अपने पति से सारी बातें पूछूं और अपने पति के ही खिलाफ कंप्लेन करूं, अपने पति के ऊपर कान-, कानून कार्रवाई करूं, ताकि मेरा पति मुझे छोड़ के चला जाए और इनके पास चला जाए। इनका तो मतलब क्या ही बोले, ये औरत इतना ना, सच में बता रही हूँ, ऐसी औरत है, अभी भी मेरे को पोक कर रही है कि तू अपने पति से लड़ाई लड़, जल्दी से लड़ाई कर, उसको घसीट, उसको उसका गलती का एहसास दिला। तो मेरे पति ने तो माफ़ी मांग लिया, तू तो इतनी बेशरम औरत है कि अभी तक इतना गलती होने के बाद भी मेरे से माफ़ी तक नहीं मांगी। और अभी देखिए क्या क्या लिखी हुई है कम्युनिटी में। लास्ट टाइम मेरे को पोक करके गई है कि भाई मैं सारा सब कुछ ख़त्म करती हूँ लेकिन इसके पति को नहीं छोड़ूंगी। और सबसे पहला बात इस कम्युनिटी में इसने ये लिखा है कि मनीषा अपने पति से पूछ, भाई मुझे पता है वो मेरा ही पति है, तेरा नहीं है पति वो, जो तू ऐसे बोल के जा रही है ना कम्युनिटी पे लिख के अपने पति अपने पति, मेरा ही पति है और मेरा ही रहेगा, ऐसे तेरे बोलने से ना मैं नहीं छोड़ने वाली हूँ। तुझे लग रहा है ना कि हाँ ये छोड़ देगी मेरे कहने से, इतना दिन से तो तूने अलग रखा ही है बोल बोल के कि हाँ अलग अलग रह अलग रह, लेकिन अब, अब नहीं छोड़ने वाली हूँ। तेरी तरह ना मैं बांध के किसी को नहीं रखती, बांध के रखती ना तो मेरा पति आज ना जो तेरा हेल्प किया ना, चैनल यहाँ से यहाँ लाया है, नीचे से ज़मीन से खिसका के सीधा आसमान में पहुँचा दिया है।
तू वहाँ नहीं पहुँचती, तेरे को कोई जानता भी नहीं था बहन, तुझे तो कोई जानता तक नहीं था। हमारे जितने भी पहले थे ना क्रिएटर लोग, उनको भी नहीं पता था तू कौन है। लेकिन मेरा पति इतना आज़ाद है ना, मेरे को विश्वास था और अभी भी है, क्योंकि वो तो चाल तेरा था भाई फंसाने का। मुझे ये नहीं पता था कि तू भैया भैया बोल के यहाँ तक तूने ये बोला था कि जिससे मेरी शादी हो रही है उसको मैंने बोल दिया है कि हाँ सचिन में मेरा जान बसता है। पागल समझ के रखी है, चूतिया समझ गई है। समझाऊं अभी तूने क्या क्या बोला है अपने भाई के बारे में, तेरा भाई क्या करता है, शादी के पहले कितनी लड़कियों का क्या क्या करता था, कैसा कैसा फोटो रखा था, बताऊं अभी? बताऊं बताऊं बोल बताऊं मैं? और तू तो यार, तू कैसी औरत है यार, तू अपनी भाभी को भी नहीं छोड़ती है। मतलब जिस भाभी को तू इतना बोलती है और इतना घटिया, मेरे पति से क्या शिकायत करती है, मेरे पति को ही बोलती है कम्युनिटी डाल दो ना मेरे भाई भाभी के खिलाफ, कम्युनिटी डाल दो ना, और डालता है तो अपने पति का, अपने उसका साइड ले लेती है। सच बोलने का ना दम रख, सच बोलने का पहले दम रख, सच तो तू बोल नहीं पाती है। और दोबारा से मेरे पति के ऊपर ना आना मत। अभी तेरे को ना अभी बहुत तुझे लग रहा है कि तेरे पास सारे प्रूफ है जो तूने लिखा है कि तूने मनीषा, तुमने मेरे भाई को फ़ोन किया था और तुमने बोला था कि सचिन तो मान नहीं रहा है, आप नेहा दीदी खुद ही वो कर दो ना, फ़ोन मत उठाना। लेकिन तुझे उस बात से भी शर्म नहीं आई? एक औरत तुझे रो रो के बोल रही है, क्योंकि जब मैंने तुमको बोला था कि बहन बात मत करना, तो तुम्हारा भाई क्या किया था, फ़ोन छीन के बोला था दीदी मनीषा दीदी अब मैं नेहा दीदी का फ़ोन रखा हूँ, अब ये गलती मत हो जाए। फिर भी उसके बाद भी तेरी बात होती थी, तूने बोला था कि हाँ मैंने तो ब्लॉक कर दिया, लेकिन तू तो भाई चलबाज औरत है, ये मुंह पे जो मुखौटा लेके घूमती है ना और मुंह पे चलाकी रखी है ना, इससे मत समझ कि लोग को पागल बना के अभी रखी थी। और सबसे खास बात कि तू मेरे पति को ना पहले भैया बना के रखी थी। मुझे लगा था कि भाई ये औरत है, मुझे खुद तुम्हारे ऊपर ना दया आया था, यार इस औरत के पास ना कुछ नहीं है, चलो हेल्प करनी चाहिए। मैं खुद अपने पति से बोलती थी कि इसका कुछ ऐसा करिए ना, हेल्प कर दीजिए। लेकिन तुम तो भाई मेरे पति को मुझसे ही छीनने का सोच लिया था, और तुम ये बोलती थी कि तुम्हारे पति में तो कुछ है नहीं, तो फिर मना करने के बाद क्यों आई? अभी बात एक और एक और बात बताती हूँ, तुमको लगता है कि सारा सबूत तुम्हारे ही पास है। जब मैं सारा सबूत लेके आऊँगी ना तो ये जो कपड़े पहनती है ना वो उतारने पड़ जाएंगे, ये याद रख लेना। मेरे पास भी तेरे खिलाफ बहुत सारे सबूत है, मैंने अपने पति का फ़ोन अपने पास ही रखा हुआ है, सारा चैट पढ़ लिया, तो क्या रंग रलिया मना रही थी ना, सब पता चल गया, कैसे ब्लैकमेल कर रही थी ना वो भी मुझे पता है। बोल तो मैं एक एक करके कपड़ा उतरवा देती हूँ तेरी। अभी मैं चैट पढ़ती हूँ, उसमें क्या क्या तूने बहुत हरकतें की है ना, ऐसी ऐसी चीज़ें लिखी है।
मनीषा अपने पति से ही पूछ लो सारी बातें, अपने पति को क्यों कुछ नहीं बोल रही हो, उनको घसीटो ना अपने वीडियो में, उनका नाम क्यों ले रही हो? तुमने ही मेरे भाई को फ़ोन किया था ना, मेरे पति तो नहीं समझ सकता, सुधर सुधर, ना सुधर सकता है। नेहा दीदी को बोलो ना इनका फ़ोन ना उठाए। मना करने के बाद भी तू बेशर्म की तरह बात करती रही ना। छोड़, मेरे पास तो एक चीज़ और मैं बताती हूँ, ये मैडम का सगाई होता है, ठीक है? सगाई में जो पति रिंग देता है ना तो वही पहनना चाहिए। लेकिन ये मेरे पति को क्या की, बोलती है कि मैं ना सुमित का दिया हुआ रिंग नहीं पहनूँगी, मुझे तुमसे रिंग चाहिए। जो तू आके बोल रही ना कि मुझे मेरा पैसा लौटा दीजिए, मेरा पैसा लौटा दीजिए, तुमने खुद मेरे पति से रिंग मांगा है कि मुझे तुम रिंग दे दो, मैं तुम्हारा रिंग पहनूँगी, मुझे तुम्हारा रिंग पहनना है, तुम्हारे नाम का रिंग पहनना है। क्योंकि ये तो खुद हमारे पति को छीनना चाहती भाई, खुद छीनना चाहती है, ऐसी औरत है। और आके एकदम उदास हो के हाँ ऐसे बोल रही है कि हाँ मुझे माफ़ कर दीजिए, और कर्जे का महल हमारे घर को बताती है। भाई कितनी गंदी औरत है, एक तो उस इंसान को भी धोखा दे रही है और मेरे पति से झीट भी रही है। स्टेटमेंट दिखाऊं मैं? दिखाऊं स्टेटमेंट जो तूने रिफंड किया है वो भी दिखाऊं स्टेटमेंट? मेरे पास बहुत सारे प्रूफ है। ये मत समझ कि कम्युनिटी मैंने लगा दी है तो मनीषा डर गई है। बताओ, आप लोग ही बताओ, ये ऐसी औरत है कि इसका सगाई होने के बाद भी ये अपने पति का दिया हुआ रिंग नहीं पहनती है। हमारे पति से बोलते ना छीनने का कोशिश कर रही है यार, कितना छीनोगी बहन। मैं जहाँ बैठी हूँ, मैं जहाँ बैठी हूँ ना, यहाँ थोड़ा सा भी नेटवर्क का प्रॉब्लम आ रहा है क्योंकि मेरे फ़ोन, अरे यार मेरा फ़ोन भी चार्ज नहीं है, मुझे थोड़े ही देर के लिए लाइव आना पड़ेगा। इसने ये लिखा है, अब तो खुश रह लो, क्यों अलग रह रहे हो, और भी जितनी बातें हैं उनका भी सबूत है मेरे पास, तो ला दे सबूत। और अलग रहने के लिए तू खुद पोक कर रही है कि क्यों अलग रह रहे, तुम्हारे जैसा तो बांध के रखते नहीं है पल्लू में, तू वो तो तुझे भी पता है, तभी हमारा पति चला जाता था तेरे बुलाने पे कि हाँ मेरा ये काम करवा दे, मेरा बुट्टी का काम करवा दे, मेरा खाता खुलवा दे, सारा काम करवाती थी ना जो, तो ऐसे बांध के रखती ना तो आज ऐसा नहीं होता। और अभी मैं, अभी भी मैं बांध के नहीं रखूँगी, तुम्हारे कहने पे मैं बांध के नहीं रखने वाली हूँ। फ़ोन चार्ज नहीं है, सी टाइप है ये। मेरे नाम से पैसा कमाना बंद करो। <laughs> ये इस बात पे तो मेरे को हंसी आ रही है। ये बहन जी ने लिखा है कि मेरे नाम से पैसा कमाना बंद करो। थोड़ी तो शर्म कर लेते यार, थोड़ी तो शर्म कर लेते एक औरत होने के नाते। बोल रही है कि मेरे नाम से पैसा, तुम्हारे नाम से कौन पैसा कमाया, तूने खुद हमारे पति का यूज किया हुआ है, उनके नाम से तो तुम्हारे चैनल आज यहाँ से यहाँ पहुँचे हैं सारा। तुझे तो कुछ आता ही नहीं था चैनल के बारे में, तीन तीन महीने के पैसे अटके रहते थे तो मेरे पति तुमको दिलवाते थे, खाते में मंगवाते थे। तुझे तो क्या ही बताऊँ। अभी तेरे भाई का भी सच मेरे को बहुत सारी चीज़ें पता लगी है, बोल तो बता दूँ। तेरे भाई ने, मैंने फ़ोन किया था ना, तेरे भाई ने भी फ़ोन किया था मुझे, मुझसे ऐसी ऐसी बातें करी हुई है, मैं बता दूँ, दिखाऊँ, मेरे पास सबूत है। मेरा फ़ोन कहाँ है, दिखाऊँ?
सबूत है मेरे पास, कैसी कैसी बातें की हुई है ना, तेरे भाई ने तेरे बारे में भी बताया है मुझे, और बहुत सारे सबूत मेरे पास भी पड़े हुए हैं। ये मत समझ कि सबूत तेरे ही पास है। लिखी है कि मेरे नाम से पैसा कमाना बंद करो, अब बचा ही क्या है, अब कुछ तो दोनों ने अब तुम दोनों ने तो सब कुछ ख़त्म कर दिया है। बताओ यार, एक औरत का पूरा दुनिया उजाड़ दी, उसका पति को छीनने का कोशिश किया तुमने, और यहाँ तक कि क्या क्या प्लान करके रखी है। मुझे तो अब शर्म आ रही है जब मैंने तुम्हारा सारा चैट पढ़ा, सारी बातें जब क्लियर आई, तो क्या क्या गंदे, मतलब क्या ही बताऊँ, कितनी गंदी औरत है यार तुम। लिखी है ये कि अब क्यों मेरे पीछे पड़े हो, पूरे दिन मेरे नाम के वीडियो बनाकर पैसा मत कमाओ। पैसा को कमाने का ना ये तुम्हारा शौक है कि शादी किसी और से कर रही है और इस्तेमाल किसी और को कर रही है। जो रिंग पहना रहा है ना उसका इस्तेमाल करती तो अच्छा भी होता, दूसरे का नाम का अंगूठी पहनेगी और दूसरे के साथ, बता दूं आगे, बता दूं? और तुमको लग रहा है कि हम अपने पति को ये कार्रवाई करके जो तू छुड़वाना चाहती है ताकि तेरा रास्ता क्लियर हो जाए, और मेरे पति को जान जान करके तू जो छीनना चाहती है ना प्यार में फंसा के खिला पिला दी होगी तू कुछ, ये भी मेरे पास है। और बताऊं कुछ सबूत? सबूत दिखा दूं? <laughs> दिखा दूं क्या? देख ले अभी कौन बैठा है मेरे पास।
हेलो।
बताओ यार मोनिका दीदी, ऐसी औरत को तो ज़िंदगी में नहीं देखे यार। मेरा तो चलो चौबीस साल, साल का एज है, लेकिन ये औरत का बारह साल शादी किए हुए हैं, पता है? ये मेरे को, मेरे पति को बोलती थी कि मेरे तो दस साल बाद बेबी हुए हैं, दस साल बाद बेबी हुए हैं, मैंने बहुत ये किया वो किया, ऐसे ऐसे भड़काती थी कि ताकि तुम बेबी प्लानिंग भी मत करो। ये भी बात मैं आज खुल के बोल देती हूँ, सुन लो। पूरी दुनिया का जो तूने तमाशा बना के रख दिया है ना, तू देख, और तू अभी भी गलती एक्सेप्ट नहीं कर रही है। मैं अभी भी सोच रही थी ना, सच बता रही हूँ आप लोगों से, अभी भी मैं सोच रही थी ना कि एक औरत होने के नाते ना ये सारी चीज़ें बंद करूँ, लेकिन ये औरत ना अभी भी, आप लोग इसका कम्युनिटी जाके चेक करना, ये अभी भी मतलब मेरे पीछे पड़ के ये चाहती है कि इन दोनों में इतनी खतरनाक वाली लड़ाई हो ताकि ये छोड़ के चली जाए। इसने खुद लिखा है कि तुम अपने पति को घसीटो। बताओ, कुछ बोलना चाहेंगे आप?
जैसा मैंने आज अलका के वीडियो में बताया कि मैं सचिन और मनीषा को अलग होने नहीं दूंगी।
हम्म।
मनीषा ने सचिन भैया को दोबारा एक मौका दिया है और वो यही बोलना चाहती है कि मैं सचिन अगर मेरे पति पे कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो मनीषा सबसे पहले अपने पति के आगे खड़ी मिलेगी। खड़ी मिलोगी ना तुम?
ना तो इसके लिए छोड़ूँगी क्या?
तो अपने
अभी सुनो सुनो, ये पता है मे, मेरे पति को तो ये भाई बना के चली गई, भाई के साथ साथ पता नहीं क्या क्या बना दिया, वो तो अपना पति ही बना ली।
हम्म।
ये खुद अपने भाई के साथ, अब तो मुझे तुम्हारे भाई पे भी शक हो रहा है यार, तुम अपने भाई के साथ गोदी में बैठ जाती है, तुम अपने भाई के साथ ऐसे चिपकती है ना, शर्म आ रहा है। तू पता नहीं किस इंटेंशन से चिपकती है, सच में शर्म आ रहा है मुझे। हद है यार। मैं अपने अपना बता दूँ, हम लोगों का ऐसा हिम्मत नहीं होता ना कि हमारा भाई हमको गोदी में उठा दो।
आप ही आ जाओ। आ जाओ।
और तुम तो भाई अपने भाई को जाके चुम्मा चाटी करती है, जो ये ये करती है ना, ये तुम करती है, तुम्हारे जैसे औरत।
इस वाले में आप एक साथ तीनों आना चाहिए।
चलो कुछ बातें कर लेते हैं इस इंसान के बारे में, जितना बोलूँ ना कम ही है।
बोल रही थी साथ में रहो तो पति साथ में देख लो।
ला <laughs> ये मुझे दिखाना नहीं है यार इससे, इसका तो ऐसे फटेगा, ऐसे बम फटेगा। <laughs> इसको दिखा देंगे ना तो ऐसे बम फट जाएगा। और मेरा पति अभी भी मेरे साथ है, लेकिन तुझे मैं प्रूफ नहीं देने आऊँगी कि हाँ मेरा पति हमारे साथ है। तू तो चाहती है कि अलग हो जाए, तू तो चाहती है मेरा डिवोर्स हो जाए, क्योंकि मैंने खुलेआम बोला था कि यार आप आप मत बात करो ना, आप चाहते हो मेरा वो हो जाए, तो वो तूने क्या बोला था, हाँ मैं चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ। और जो प्रूफ का बात तूने बोला है ना कम्युनिटी में, लाओ प्रूफ, मेरे पास भी है प्रूफ, मुझे डर नहीं है तुम्हारे प्रूफ से।
काम पर गए थे भैया और कब बोलूँ काम पर गए थे वो साथ नहीं बनकर रहते हैं काम पर जाते हैं वो।
हम्म। अरे वही यार, ये ये ना मतलब क्या ही बताऊँ, मेरे पास है ये तो अभी दिखाना मुझे लगता नहीं है कि सही है, इतना प्रूफ तुम्हारे लिए देना मुझे उचित नहीं लग रहा है तुम्हारे जैसी जैसी औरतों के लिए।
ले लो दिखा लो टिकट पासपोर्ट।
लेकिन बाकी हमारे चाहने वाले बहुत लोग हैं, तो उनसे यही बताना चाहूँगी कि अभी गए थे ये काम से और ये आ गए हैं, क्योंकि इसने इतना परेशान किया, इतना परेशान किया कि हमारा काम नहीं है, वहाँ भी जाने का इसको ना चुल मची हुई थी कि भाई ये इंडिया कैसे इंडिया से बाहर चला गया।
काम भी नहीं हुआ अभी।
लेकिन ये अभी अपना काम छोड़ के आए हैं, अब अब मैं साथ में जाऊँगी। तुझे जो करना है कर ले। तू अगर सोच रही है ना सपना, तू अगर सपना सोच रही है ना कि हाँ तुम्हारे ये सब ढोंगी बाबा, देखो ढोंगी बाबा होते हैं पता है, ढोंगी बाबा, वही तुम ढोंगी है, यही तू ढोंगी है।
जलती है साथ में जाने से। हिमाचल लेके गए थे तो सुसाइड का भी की वो की थी ड्रामा। उस दिन याद है हिमाचल में एक बार हम लोग गए थे रंजना प्रिंस के साथ झगड़ा हुआ था उसी के दिन सुसाइड का वो की थी ड्रामा।
हम्म। हम्म। आप लोग को ये बता दे, जब भी ये देखती है ना हम कोई ट्रिप पे जाते हैं तो ये पहले से ही अ, मतलब कुछ ऐसा करती है ना कि हमारे साथ का मनीषा के साथ कोई वीडियो नहीं आना चाहिए, मनीषा के साथ कुछ ऐसा मत कर देना, उसके साथ वीडियो मत बना देना। भाई इतना जलती है यार, मुझे लगता था। और ये अपने वीडियो में ना प्रूफ दिखा रही है कि हमने मनीषा को खुद, मनीषा और सचिन का वीडियो बनाया, तो ये तुम्हारी गलत फहमी है, मेरे पास बहुत सारे प्रूफ है, तुम्हारे चैट के प्रूफ है, इतनी गंदी गंदी जो चीज़ें तूने की है ना उसका भी प्रूफ है मेरे पास। बोलो तो मैं आके दिखाऊं लाइव में, अगर अभी भी लाइव देख रही हो तो आ जाओ, एक बार बोल दो कि मनीषा दिखा दे, दिखा दे सारा सबूत।
लेकिन तू तो बोल ही नहीं सकती है, तू तो अभी भी अपना गलती एक्सेप्ट नहीं कर रही है। भाई जितने भी है ना, अपने पति को बचा के रखना इस औरत से, ये भैया भैया बोल के भैया का पूरा ले लेती है। है ना मोनिका दी? ले लेती है ना? अच्छे से लिया यार मेरे पति को, क्या इस्तेमाल किया इसने।
बिल्कुल बिल्कुल।
तेज तराज बंदा है, मेरा पूरा काम करवाता मतलब शर्म नहीं आई। अगर तू इतना ही अच्छी होती ना तो तू अपने भाई का सपोर्ट लेती, तेरा भाई भी था, लेकिन फिर भी तो तेरा इंटेंशन ही गलत था भाई। उसके तेरा भाई होने के बाद भी मेरे भाई को बुलाती थी कि आ जाओ आ जाओ, और पता नहीं क्या क्या तू करती होगी नहीं रहने पे, ये भी नहीं बता सकते।
अब कौन कौन चाहता है कि सचिन और मनीषा साथ रहें? और कितने लोग चाहेंगे कि सचिन और मनीषा अलग हो जाए?
हम्म।
आज मेरा जो मैंने वादा किया है, इन दोनों को कि अलग नहीं होने दूँगी और मैं इन्हें अलग नहीं होने दूँगी, चाहे कोई जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा ले, कोई जितने मर्ज़ी वीडियोस बना ले। मैं सबके लिए बोल रही हूँ जो उल्टे कमेंट करता है, उल्टी वीडियोस बनाता है।
ठीक है, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं इसमें कि आपके पति भी कम नहीं थे। ठीक है, मैं मानती हूँ कम नहीं थे, लेकिन मेरे पति ने माफ़ी मांगा, सब कुछ किया उन्होंने।
माफ़ी तो मांगा आज।
उन्होंने यहाँ तक कि सच भी सामने लाया, और सच सामने लाने के बाद ना ये इसने क्या किया है, नोटिस भिजवाया है कि अब से तो इसका ये सब कुछ बंद हो जाए ताकि इसका सच सामने ना आए।
सारे एविडेंस दिए हैं।
इसने ऐसा किया हुआ है, आप लोगों से आज बता देते हैं। इसीलिए अब वो नहीं ला सकते हैं, लेकिन मेरे पास है दम, हम ला सकते हैं। और तुमको जो करवाना है ना, लीगल जाना है, कुछ भी जाना है, भाई जाओ करो, मेरे को डर नहीं है, क्योंकि जो सच है ना वो पूरी पब्लिक के सामने आना चाहिए।
भोपाल आएँगे जवाब देने बोल दो।
हाँ, और ये जो तूने नोटिस भेजा है ना, मैं ऐसे ऐसे प्रूफ लेके आऊँगी, ऐसे ऐसे प्रूफ लेके आऊँगी और सबका जवाब दूँगी मैं, इससे डरने वाली नहीं हूँ मैं। गलती को मानने बोला कभी गलत नहीं होता, सही बात है। दूसरे को मौका, उनको मौका देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, मैं डिसाइड कर लूँगी। मैं उस औरत से भीख नहीं मांगने जा रही हूँ, उससे मैंने कुछ पूछा नहीं है, और वो हमारी ज़िंदगी में खुद बीच में पड़ी, हमारी पर्सनल चीज़ें जानने की कोशिश करी। जब उसने देख लिया तो उसने हमारे में कमियाँ बताना शुरू किया कि सचिन भैया ऐसे बोलती थी, सचिन भैया आपके जैसा मेरा पति होता ना। पहले पता है एक बात बोलूँ, वो उसने क्या बोला था कि सचिन भैया आप में ना आशीष जीजू का वो भी दिखता है, क्योंकि मेरे पति ना थोड़ा सा आप सभी को पता है वो ना चढ़ाते रहते हैं, तो वो ऐसे करते थे ना मेरे साथ भी या फिर उसके साथ भी, एक भाई बहन के रिलेशन के नाते, तो वो बोलती थी कि आशीष जीजू ऐसे करते थे, आशीष जी जैसे कर रहे हो, इसीलिए यार मुझे तो शर्म आ रहा है, आशीष जी के नाम पे तू ऐसा करती है यार, तेरे को किसी भी पति में आशीष जीजू दिख जाते हैं यार। थोड़ा सा शर्म कर लो एक औरत होने के नाते, किसी के पति में आशीष जीजू को मत देखो।
अच्छा
आप जैसी
बाबू।
आप जैसी देवी के साथ आपके पति ने गलत किया। मैं मानती हूँ कि पति का, मैं अभी भी ये नहीं बोल रही हूँ कि मेरे पति ने गलत नहीं किया, उन्होंने वाकई में बहुत गलत किया, मेरे होते हुए गलत किया। इस बात का मुझे भी अफसोस है कि उन्होंने गलत किया, मुझे खुद नहीं पता था, लेकिन वो औरत ने जितना गलत किया, उसकी एक तो बच्ची थी ना, उसने लास्ट टाइम ये बोला है कि मैं चाहती हूँ कि आपकी भी एक बेटी हो, और जब एक बेटी का इज्जत उछलता है ना तो माँ बाप को कैसा फील होता है ये पता है, लेकिन तुमको देखो, तुम्हारे तो पति है नहीं, तुमको इस चीज़ का दर्द नहीं पता है, लेकिन मेरा पति है, अभी जिंदा है, उसको मारने की कोशिश मत करो, मत छीनो यार मुझसे, मत छीनो, और मैं तो छीनने नहीं दूंगी। तुम तुम जैसे ना औरतों के ऐसे नचा के फेंक दूंगी मैं।
गलतियाँ सबसे होती हैं, ठीक है। अगर सचिन भैया से गलती हुई,
यार पहले ये बताओ, ये औरत को थोड़ा तो समझना चाहिए ना कि इसकी तो एक बच्ची है, वो भी बच्ची छोटी हो, होती ना तो समझ में नहीं आता। ये अपनी बच्ची के सामने ना मेरे को बैठा के बोली है, अपनी बच्ची के सामने मेरे जो वीडियो वायरल हुई है उसमें बोली है कि तेरे पति में है क्या, तेरे पति में है क्या, तेरे पति जैसे ना तूने जितने कॉलेज में नहीं देखे होंगे ना उतना मेरे पीछे घूमते हैं। तुम तुम अपने बच्चे को भी यही बताती है यार। मैंने वो वीडियो देखी ना, मैंने सोचा तासी के सामने ये सब बात किया इसने, मतलब तासी को तो बचा लेते ना, इतना कैरेक्टरलेस नहीं होना चाहिए। क्या बोल रहे थे आप?
कि अगर सचिन भैया से गलती हुई है, उन्होंने अपना आकर गलती को सॉरी रियलाइज़ किया, अपनी गलती को रियलाइज़ किया, रियलाइज़ कर कर वो अब आगे चलकर मनीषा के साथ अपनी एक लाइफ दोबारा सेट करना चाहते हैं। तो मैं यही बोलूँगी, उनका माइंड डिस्टर्ब अब ना करे कोई भी, और ना ही कोई किसी भी चीज़ को लेके पिन करे, कुछ कंप्लेंट बाजी करनी है उसके लिए कोई मना नहीं है, जिसको जाके करना है वो करे।
पता है आपको, जब भी मैं भोपाल जाती थी ना तो ये क्या करती थी, सचिन भैया मुझे ना आपसे बात करनी है। तो मैं इनके पास जाती थी ना, मैं बोलती थी कि मेरे को भी आना है, तो ये बोलती मनीषा मेरी पर्सनल बात है ना, मेरी पर्सनल बात है, अभी मत आ, मत आ अभी, ऐसे बोलती थी, मेरे को हटा देती थी, क्योंकि ये मेरे पा मेरे पति का ना दिमाग को थोड़ा डाइवर्ट करे और ये अपने जाल में ना ऐसे ऐसे करके फंसा दे, जादू मंत्र पूरा करके रख दिया है इसने।
तो रियलाइज़ हो चुका है सचिन भैया को अपनी गलतियों का, और सचिन भैया भी बोलने के लिए तैयार है कि मैं अपनी नई लाइफ नई जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात जो सचिन भैया ने बहुत अच्छा सरप्राइज़ दिया है आज हमें, कि वो बहुत जल्दी दोबारा मनीषा के साथ शादी करने वाले हैं। <laughs> तो बहुत जल्दी शादी हो चुकी है, वो दोबारा से एक नई लाइफ स्टार्ट करना चाहते हैं।
शा, शादी करने वाले हैं, बस बोलो शादी करने वाले हैं।
वो डेट अभी हम आपको नहीं बताएँगे।
बस ज़िंदा रह लेना, उतने टाइम तक ज़िंदा रह लेना, देख लेना।
बस बहुत जल्द हम सचिन भैया की शादी एंजॉय करने वाले हैं, क्योंकि सचिन भैया को अपनी गलती उन्होंने मनीषा के सामने एक्सेप्ट कर ली है कि मुझसे कुछ गलती अगर हुई है तो, पर उस लिमिट तक
एक कमेंट आ रहा है, नेहा प्रेग्नेंट है क्या? भाई ये बात ना उससे ही पूछ लो उस इंसान से कि वो प्रेग्नेंट है कि क्या है। मुझे नहीं पता वो किसके बच्चे की माँ बनने वाली है, मुझे नहीं पता भाई। इससे तो रिलेटेड मेरे से क्वेश्चन मत पूछो। जब भैया को सैया बनाने की कोशिश की जा सकती है तो इससे मैं, इस टॉपिक से मैं दूर होती हूँ।
दुनिया किसी को नहीं छोड़ती है।
<laughs> क्या अब थोड़ा कमेंट पढ़ लेती हूँ। मनीषा यू आर ग्रेट, आज आप बहुत अच्छी लगी, बस आपके साथ सब लोग साथ हैं मुझे, लेकिन ये औरत नहीं छोड़ रही यार, ये औरत पीछा नहीं छोड़ रही है।
पढ़ो।
बस वीडियो में आके बोल रही है कि आप अपना मेरे से ना सौ कोस दूर रहो, लेकिन ये पीछा नहीं छोड़ने के लिए तैयार है। इसका ना बहुत बड़ा साजिश अभी चल रहा है। Monika ji thanks to motivate Manisha. सच में यार आपके साथ कुछ गलत तो नहीं किया ना?
मेरे साथ मेरे साथ मुझे सबसे दुख इस बात का है कि मैंने अ, मतलब दिल्ली से जाकर अगर भोपाल में किसी की मदद करी है, किसी को एक अच्छा कि चलो एक सिंगल मदर है या एक विडो लेडी है, मैंने दिल से सच में नेहा तुम्हारी ना तो बुराई करी है, ना मैं बुराई कर रही हूँ, बट लेकिन मैंने तुम्हारी मदद करी एक आकर मैं इसकी भी मदद कर रही हूँ, इसकी मदद नहीं, मैं एक परिवार को बचाने की कोशिश कर रही हूँ। जो एक माँ रो रही है अपने बेटे के लिए, परेशान हो रही है, वो चीज़ें मैंने भी रियलाइज़ की। मैं नहीं इनकी मदद के लिए खुद आगे बढ़ी हूँ। मुझे ना तो सचिन भैया ने मदद मांगी, ना मनीषा ने मांगी, ना आंटी जी ने मांगी, क्योंकि एक परिवार टूट रहा था, उसके लिए मैं मदद करने ज़रूर आई हूँ। मैंने तो उन लोगों की भी मदद करी है जिनको गलत कमेंट आ रहे हैं, उसके लिए भी मैं इतनी दूर वहाँ पहुँची और मुझे जवाब मिला कि पैसों के लिए कर रही हूँ। आठ हज़ार, दस हज़ार पैसे पे।
ये सारा मैटर पैसे पे ही आ रहा है। अभी भी देखो ना कम्युनिटी में लिखा है कि मेरे नाम से पैसा मत कमा, और जो वीडियो डाला है ना उसमें भी उसने लिखा है कि मेरे जो पैसे हैं ना वापस दे दे। भाई ये स्टेटमेंट दिखा देते हैं इसका।
मैं बहुत जल्द मैं बहुत जल्द दोबारा भोपाल आने वाली हूँ, तो उसके लिए ना तो मुझे कोई और पैसे दे रहा है, ना कोई, मैं अपने पैसों से ही भोपाल आ रही हूँ।
<laughs>
तो मुझे ऐसे अजीब से कमेंट या कोई मेरे बारे में इधर-उधर करने प्लीज़ बिल्कुल ना करो। मैंने किसी से ना कोई पैसे लिया है, ना मैं किसी से मांगती हूँ और ना मुझे भगवान की तरफ से ज़रूरत है। मैं अपना पैसा अपने नाम से कमाती हूँ, अपनी उससे मांगती हूँ कि मेरी मेहनत का जो पैसा है वो।
पूछ रहे सचिन कहाँ है?
हाँ?
पूछ रहे सचिन कहाँ है? दिखा दो।
सचिन है यहीं पे,
तो हम नहीं जा सकते अभी।
कहाँ?
इनको दिखा देते हैं बैक कैमरे से, ये यहीं पे है।
दिखाओ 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 दिखाओ। अरे भैया है तो कर दो, बोलो मैं आ गया हूँ।
मैं आ गया।
मैं आ गया हूँ इंडिया।
देखो, पता है क्या, कुछ लोग कुछ लोगों का ये कहना है कि भाई पैसा पैसा पैसा।
सुनो दिखा दिखा।
जितना पैसा मतलब पिछले दो दिन के फ़्लाइट टिकट में लगाया हूँ ना मैं मैं सीरियसली बता रहा हूँ सत्तर सत्तर हज़ार रुपए के टिकट में घूम रहा हूँ।
हाँ।
अपने पैसा लगा के लॉस करके। होटल बुकिंग थी मेरी दस पंद्रह दिन की, एक दिन में चेकआउट करके आ गया। क्योंकि इतना प्रेशराइज किया गया, डरना नहीं है और ऊपर वाला भगवान देगा भाई, कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर वाला देख रहा है, हो गया, जो हो गया मैं था ठीक है, जो बातें थी।
तो हमारे सचिन भैया की बातें आप लोगों ने सुनी, बहुत एंजॉय कर रहे हैं वो।
I hope कि मेरे को लग रहा है आप लोग बहुत ज़्यादा खुश हो रहे होंगे इनको देख के। माता रानी जल्दी। बहुत लोग इसमें से हमको लग रहा है पूरी जनता चाह रही है कि साथ रहे, लेकिन अभी देखते हैं, पहले बहुत सारी चीज़ें हो चुकी हैं।
अच्छा
रेड पैंट की कहानी। अच्छा।
कौन सी है?
अरे मैं आप लोग को बताती हूँ, वो ये गए थे ना जब हैदराबाद।
आंटी आ गई।
मम्मी वो रेड पैंट की कहानी आप बता दीजिएगा।
हाय गाइस तो
आ जाएगा
आंटी बैठो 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 बैठो।
मम्मी
तो
बता सारा परिवार एक साथ।
बैठिए।
आज आज हम अपने बहू के साथ हैं और बेटा भी आ गए हैं।
हमेशा।
तो बहुत अच्छा है कि सब लोग मिल जाए। आप लोग भी यही चाहते हैं कि सारे लोग खुश हो जाए। तो हम लोग यहाँ पे आए हैं और मनीषा <laughs> आज थोड़ा सा हँसी है तो हमारे भी चेहरे पर हँसी आ गई है। तो चलिए आप लोग बात कीजिए मनीषा से।
दुख तो बहुत है लेकिन मुस्कुराना चाहिए, तभी ज़िंदगी मुस्कुराती है।
बात करो तुम।
क्या हुआ मम्मी?
बात
वो रेड पैंट का कहानी तो बता दीजिए। वो रेड पैंट इनका ही था।
बात करो तुम।
हाँ तो मेरा ही क्या उसका सोच रहा था
<laughs> कितने लोग सोच रहे हैं रेड पैंट के बारे में, क्या क्या सोच रहे हैं आज बता देते हैं। ये गए थे हैदराबाद और जो बाथरूम किया जाता है ना तो ब्लीडिंग हो रही थी, क्योंकि जब ज़्यादा गर्म चीज़ें खा लेते हैं ना तो थोड़ा सा ब्लीडिंग हो जाती है।
अरे ब्लड नहीं निकलेगा था पाइल्स नहीं था।
अभी मुझे नहीं पता कि पाइल्स है या क्या है, लेकिन ये वही सारी चीज़ें हुई थी, इसलिए आपको ना वो चैट में दिख गया है। हम सब मनीषा और सचिन की शादी दोबारा, कितने लोग चाहते हैं हमारा शादी दोबारा हो इनके साथ, आप लोग ज़रूर बताना। अब फुकेट से मैसेज आ रहा है, बहुत बढ़िया। <laughs> भाई मुझे तो लग रहा है पता नहीं वो बंदी सो के उठ के फिर हमारा लाइव भी देख रही है, एक बार ज्वाइन कर लो यार। मज़ा आ गया ये चांदी रूप देख के। तो अब थोड़ा सा बात करेंगे और उसके बाद से फिर लाइव को एंड करेंगे।
कहाँ घूम रहा है ये?
मैं भी चाहती हूँ क्या आपकी शादी दोबारा हो सचिन भैया के साथ। गाइस जितने लोग चाहते हैं आप लोग प्लीज़ जल्दी से रेड हार्ट एक बार भेज दीजिए ताकि मुझे पता लग जाए। बेटा सदा खुश रहो।
बस।
तो अब इसी के साथ इस लाइव को करते हैं एंड। बाकी अब जैसे जवाब आता है, सवाल किया जाएगा तो जवाब मुझे देना पड़ेगा और मुझे आपके भाषा में आके जवाब देना पड़ेगा, लेकिन यहाँ नहीं, आपने आपके शहर में देंगे, भोपाल में, और पूरे सबूत के साथ देंगे, मुझे भी कोई डर नहीं है। तो बाय बाय, लव you.